हेलो एवरीवन, आज है फोर्थ मार्च और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Syncom Formulations के बारे में। देखिए, पिछले एक महीने में लगातार यहाँ पर गिरावट है, एक्चुअली में पिछले पंद्रह दिनों में गिरावट कह सकते हो कि देखने को मिली है और ये लगातार गिर रहा है। सोलह रुपये से गिरकर ये तेरह चौदह के करीब ट्रेड कर रहा है और एक तरफा गिरावट चल रही है। बात करेंगे इस छोटी सी फार्मा कंपनी के बारे में कि भैया मौके बन भी रहे हैं कि नहीं और क्या ट्रेंड यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है। देखिए, वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो शेयर अभी ट्रेड कर रहा है चौदह के करीब और डेफिनेटली ग्यारह बारह परसेंट का डिक्लाइन है एक महीने में, और एक्चुअली में जो गिरावट है वो पिछले पंद्रह दिनों में आई है। अगर आप एक साल का ग्राफ देखोगे तब तो भाई साहब खूब पैसा बना है। एक सौ तेरह परसेंट का ग्रोथ है। देखो, ये पाँच छः रुपये का शेयर हुआ करता था और उसके बाद तेज़ी दिखाई, फिर कंसोलिडेट किया, तेज़ी दिखाई, लंबा टाइम बिताया था वहाँ पर, एक बहुत बड़ा मूव दिखाया था और सत्रह अठारह के करीब चला गया। लेकिन उसके बाद अगर आप देखो ना तो ये लगातार गिर ही रहा है। बीच बीच में अटेम्प्ट ज़रूर करा था इसने तेज़ी दिखाने का, लेकिन हर बार गिरा, अटेम्प्ट करा, वापस गिरा। मुझे हैरानी नहीं होगी कि शायद दोबारा से एक हल्का फुल्का अटेम्प्ट कर ले एक दो रुपए की तेज़ी दिखाने का, लेकिन बाद में ये उससे नीचे जाने के आसार लग रहे हैं। अगर आप इसका ग्राफ देखोगे तो जनवरी से ये लगातार नीचे की तरफ ही आता हुआ नज़र आ रहा है। देखो, एटलीस्ट कहीं पर एक सपोर्ट बनना ज़रूरी है, एक बेस बनना ज़रूरी है। इससे पहले जब तेज़ी आई थी ना तो एटलीस्ट किसी लेवल पर एक सपोर्ट बनता था, बेस बनता था, फिर तेज़ी दिखाता था, फिर सपोर्ट बनता था, बेस बनता था, फिर तेज़ी दिखाता था। अगर आप पाँच साल का ग्राफ देख लो तब इकहत्तर परसेंट का यहाँ पर ग्रोथ है, लेकिन अप्स एंड डाउन्स लगातार यहाँ पर रहे हैं। कंपनी के वेबसाइट पे अगर आप चाहोगे तो देखो, इनका छोटा सा बिजनेस है, बहुत ही छोटा सा इनका बिजनेस है, चाहे वो इंटरनेशनल देखोगे या फिर डोमेस्टिक देखोगे, बहुत ही छोटा सा इनका बिजनेस आपको देखने को मिल जाएगा। इनकी जो प्रोडक्ट है वो पाँच सौ से भी ज़्यादा की है, लेकिन अगेन उतनी ज़्यादा वेल फेमस प्रोडक्ट इनकी नहीं है, उतनी ज़्यादा फेमस प्रोडक्ट इनकी देखने को नहीं मिल रही है। और यही वजह है कि इनकी प्रोडक्ट में आपको बहुत सारी टैबलेट से लेकर कैप्सूल से लेकर ऑइंटमेंट से लेकर इंजेक्शन से लेकर कई सारी देखने को मिल जाएगी, और इवन डोमेस्टिक और इंटरनेशनल दोनों जगह पर है। लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि कंपनी बहुत छोटी सी कंपनी है, इनके क्लाइंट जो बड़े-बड़े फार्मा कंपनीज है वो इनके क्लाइंट्स हैं, डेफिनेटली क्लाइंट्स हैं इनके। छु-, देखो, इंजेक्शन बनाती है और इवन बहुत छोटी-छोटी जो चीज़ें होती है वो बनाती है, दवाइयाँ भी ये बनाती है। लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि इनका जो रीच कह लो वो बहुत ही कम देखने को मिल रहा है। टैबलेट्स, कैप्सूल, लिक्विड ओरल्स, अगर आप कई सारी चीज़ अगर आप देखोगे यहाँ पर ड्राई पाउडर, इंजेक्शन देखो कई सारी है, जेल वगैरह। लेकिन जैसे कि मैंने कहा बहुत छोटी कंपनी है ये।
इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है वो इंदौर मध्य प्रदेश में है, प्रीतमपुरा में। और उसके अलावा अगर आप देखोगे तो अलग अलग इनकी प्रोडक्ट रेंज भी आपको देखने को मिल जाएगी। और अगेन जैसे कि मैंने कहा कि कई सारी देखने को मिलेगी आपको, कई सारी देखने को मिल जाएगी, लेकिन प्रॉब्लम जैसे कि मैंने कहा कि वही है कि भाई साहब रीच इनकी बहुत कम है। अगर आप वॉल्यूम्स भी देखोगे इस कंपनी के तो 12 लाख के आसपास के शेयर यहाँ पर ट्रेड होते नजर आ रहे हैं, बहुत कम क्वांटिटी में ट्रेडिंग भी चल रही है। और इतना ही नहीं, कंपनी को लेकर देखोगे तो कंपनी में सबसे पहले मैं डिविडेंड की बात करूँ तो ये डिविडेंड पेइंग शेयर था 2022 तक, पिछले साल पे नहीं करा, इस साल भी मेरी एक्सपेक्टेशन नहीं है कि ये पे करेगा। और जहाँ तक बात करी जाए इसके बोनस वगैरह की तो देखो कोई ऐसी हिस्ट्री इनकी 2013 में थी, ठीक है, बोनस पे करा था। उसके बाद अगर आप स्प्लिट भी देखोगे तो 2013 में ये स्प्लिट भी हुआ था। और यही वजह है कि आपको अभी के टाइम पर ये पेनी स्टॉक देखने को मिल रहा है, वरना उससे पहले हाई प्राइस पे भी ट्रेड कर चुका है ये शेयर। और जहाँ तक बात करें वैल्यूएशन की, देखो 13-14 रुपये देखने में काफ़ी लोगों को सस्ता लग सकता है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि वैल्यूएशन देखना ज़रूरी है, तो वो 50 का है। आप इसको ना सस्ता कह सकते हो ना महंगा कह सकते हो, क्योंकि सेक्टर पी भी 51 का है। कोई भी एनालिस्ट खरीदारी की यहाँ पर बात नहीं कर रहा है। फिनेंशियल्स अगर आप देखोगे इस कंपनी के, तो जैसे कि मैंने कहा कि देखो कंपनी छोटी सी फार्मा कंपनी ज़रूर है, कई तरीके की प्रोडक्ट बनाती कंपनी ज़रूर है, लेकिन रेवेन्यू अगर आप देखोगे तो कम है। सत्तर करोड़ सत्तर करोड़ से भी कम का रेवेन्यू रहा था इनका लास्ट क्वार्टर में, और प्रॉफिट तकरीबन 7 करोड़ के आसपास का था। उससे पहले के क्वार्टर में 67 करोड़ था, प्रॉफिट 6.5 करोड़ था। उससे पहले 61 था, प्रॉफिट 4.5 था। उससे पहले 67 करोड़ का था, लेकिन प्रॉफिट 8.5 करोड़ का भी था। तो देखा जाए तो क्वार्टरली ये 4-5 करोड़ का प्रॉफिट करने वाला धंधा कह लो आप यहाँ पर। लेकिन पिछले क्वार्टर में डेफिनेटली पिछले दो क्वार्टर में इनका प्रॉफिट थोड़ा सा बढ़ा ज़रूर है, लेकिन हाँ प्रॉब्लम यही रहती है कि एक क्वार्टर में बड़ा नंबर दिखने के बाद अगले क्वार्टर में कुछ कह नहीं सकते कि नंबर वैसे ही दिखेंगे। जैसे कि मार्च 2023 में था कि इनका रेवेन्यू 67-68 करोड़ का था, लेकिन और प्रॉफिट था तकरीबन 8.5 करोड़ का, लेकिन अगले ही क्वार्टर में क्या हुआ, 4.5 करोड़ हो गया, मतलब आधा हो गया ऑलमोस्ट। तो ये यहाँ पर हो रहा है। कंसिस्टेंसी जो होनी चाहिए वो नहीं है, लेकिन बहुत ही कम पेनी स्टॉक ऐसे होते हैं जो प्रॉफिटेबल होते हैं, ये उनमें से एक कह सकते हो आप। जहाँ तक शेयर होल्डिंग के बारे में देखा जाए तो प्रमोटर के पास 50.57% की होल्डिंग है, और एक चीज़ जो यहाँ पर मिसिंग है वो है इंस्टीट्यूशंस। देखो प्रमोटर बड़ी क्वांटिटी में है और रिटेल इन्वेस्टर बड़ी क्वांटिटी में है, 36.72% है वो, और अदर पार्टीज 12.71%। जो इंस्टीट्यूशंस वाला एंगल है वो यहाँ पर मिसिंग है, और मुझे लगता है कि आने वाले कुछ टाइम तक मिसिंग ही रह सकता है, क्योंकि लंबे समय से वो यहाँ पर है ही नहीं।
जो इंस्टीट्यूशन है वो लंबे समय से इस कंपनी से दूरी बनाए हुए हैं और अभी भी एंट्री नहीं कर रहे हैं। जब इनकी एंट्री होगी तब शायद हो सकता है कि सिचुएशन आपको थोड़ी बहुत यहाँ पर पलटती हुई नजर आए। और यहाँ पर अगर आप देखोगे ना तो मैं इतना ही कहूँगा आपसे इस कंपनी के बारे में कि यहाँ पर आप देखो तो रिटेल वाले खरीद रहे हैं। सितंबर में thirty five point forty two percent है रिटेल और वो बड़े हैं यहाँ पर thirty six point fifty eight, other parties ने बिकवाली करी है। हालांकि अच्छी बात यह है कि प्रमोटर का एक भी शेयर गिरवी नहीं है, ये एक अच्छी आप और पॉजिटिव चीज़ आप यहाँ पर कह सकते हो। लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि कंपनी देखो छोटी सी कंपनी है और उतना ज़्यादा मैं अभी इस लेवल पे भरोसा इसीलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी इसने आठ रुपये से सत्रह अठारह का मूव दिखाया बहुत ही कम टाइम में। अब जाहिर सी बात है थोड़ी बहुत करेक्शन यहाँ पर आएगी, वो देखने को मिल भी रही है। और अगर मैं इसका ग्राफ ऑब्जर्व कर रहा हूँ तो वो लगातार एक डिक्लाइन वाला ग्राफ है। अगर आप इसका ग्राफ देखोगे, अगर आप यहाँ पर देखोगे तो आप देखिए बस सत्रह रुपये पचहत्तर पैसे से देखो तो लगातार गिरा है। अगर अटेम्प्ट भी करा है ना इसने, एक बड़ी तेज़ी एक ही दिन में दिखाई थी अगर आप देखो यहाँ पर, बाद में क्या हुआ वापस गिरता चला गया, फिर एक दिन में बड़ी तेज़ी दिखा दी इसने, वापस गिरता चला गया। मुझे हैरानी नहीं होगी कि बीच बीच में ऐसा दोबारा हो कि एक दिन में बड़ी तेज़ी दिखा दे लेकिन वापस गिरेगा। मुझे लगता है कि यहाँ पर जो रिस्क लेने का अगर आपकी कैपेसिटी है, आपको रिस्क लेना है, आपको अच्छा लगता है ये शेयर, तो सस्ता भी होना ज़रूरी है। और मुझे लगता है कि अगर ये दस रुपये के आसपास होगा तब वहाँ पे रिस्क लिया जा सकता है। रीज़न ये है कि अभी इसका जो पी रेशियो भी अगर आप देखोगे तो इंडस्ट्री पी जितना ही देखने को मिल रहा है, कोई सस्ता या डिस्काउंट वैल्यूएशन के ऊपर भी अवेलेबल नहीं है कि ख़रीदारी करी जाए यहाँ पर। और दूसरी बात यहाँ पर यह भी है कि जो इनके क्वार्टरली नंबर्स भी आते हैं वो किसी क्वार्टर में या तो बहुत अच्छे आते हैं, किसी क्वार्टर में या तो बहुत ख़राब आते हैं। तो यहाँ पर पिछले दो क्वार्टर में तो चलो इन्होंने अच्छे नंबर रिपोर्ट करे ज़रूर है, अच्छे नहीं एवरेज मैं कहूँगा इसको, लेकिन आने वाले क्वार्टरली नंबर भी इनके देखने रहेंगे कि वो किस तरीके से आते हैं। और यही वजह है कि अभी मैं इतना ही कहूँगा, दूर बैठो तमाशा देखो। मुझे लगता है कि दस रुपये का जो लेवल है वहाँ पर रिस्क लिया जा सकता है, ना कि तेरह चौदह पंद्रह सोलह रुपये के लेवल पर। अगेन ये, ये मेरा मानना है, कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है। ये वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Syncom Formulations के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.